नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। ऑक्सीजन मामले में आत्मनिर्भर बना झारखंड। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में झारखंड राज्य ने तेजी से बढ़े कोरोना संक्रमित मरीजों की जीवन रक्षा के लिए समय रहते ऑक्सीजन की आवश्यकता को पूरा करने का हर संभव प्रयास किया और सीमित संसाधनों के बावजूद इसमें सफल भी रहे। इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मुख्यमंत्री ने दो दिन पूर्व ही रामगढ़ के मांडू स्थित डीएवी स्कूल घाटोटांड में ऑक्सीजन युक्त अस्सी बेड के कोविड केयर सेंटर का उद्घाटन किया, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों में भी जरूरतमंदों को किसी तरह की परेशानी न हो। बता दें, सरकार सभी जिलों में ऑक्सीजन बैंक बनाने और जिलों के सदर अस्पतालों में ऑक्सीजन प्लांट लगाने की दिशा में भी काम शुरू कर चुकी है। मौसम विभाग के अनुसार चक्रवाती तूफान ताउते भले ही महाराष्ट्र गुजरात से गुजर गया हो, लेकिन झारखंड में इसका असर अब दिखने लगा है। राज्य के कई इलाकों में मंगलवार को तेज आंधी के साथ हल्की बारिश हुई। बता दें, कई जगहों पर मेघ गर्जन के साथ ठनका भी गिरा। वज्रपात से राज्य भर में पाँच लोगों की मौत भी हो गई है। लातेहार और देवघर में दो दो, वहीं बोकारो में एक की जान चली गई। सीबीएसई दसवीं का रिजल्ट जुलाई में तीस जून तक जमा होगा इंटरनल असेसमेंट। सीबीएसई दसवीं का रिजल्ट अब जुलाई में जारी होगा। बता दें, सीबीएसई ने थोड़ी देर पहले 18 मई को निर्देश जारी कर स्कूलों की ओर से इंटरनल असेसमेंट के 20 अंक और 80 अंक को मूल्यांकन कमेटी तय करेगी। ये दोनों का अपलोड करने की तिथि बढ़ाकर 30 जून तक कर दिया है। इससे पहले इंटरनल असेसमेंट के अंक 5 जून व 80 अंक में जितना मिलेंगे उसे 11 जून तक जमा करना था। बता दें, सीबीएसई ने पहले 20 जून को रिजल्ट जारी करने की तिथि निर्धारित की थी। संक्रमण की तीसरी लहर की संभावना को देख रांची जिला प्रशासन सतर्क। कोरोना वायरस संक्रमण की तीसरी लहर की संभावना को देख झारखंड सरकार अभी से तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, मंगलवार को रांची जिला प्रशासन ने रांची सदर हॉस्पिटल और रानी चिल्ड्रेन हॉस्पिटल का निरीक्षण किया। इस दौरान चाइल्ड डेडिकेटेड कोविड वार्ड बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। बता दें, जल्द ही रांची सदर हॉस्पिटल में चाइल्ड डेडिकेटेड कोविड वार्ड बनेगा। इटकी में खुलेगा सांस संबंधित रोगों के इलाज का पहला अस्पताल। सांस से संबंधित रोगियों तथा पोस्ट कोविड रोगियों के इलाज के लिए राज्य का पहला सुपर स्पेशलिटी अस्पताल रांची के इटकी में खुलेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इटकी स्थित यक्षमा अस्पताल को 200 बेड के सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के रूप में विकसित करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री के निर्देश पर अस्पताल प्रबंधन ने इसके लिए डीपीआर तैयार करने के लिए एक्सपर्ट कमेटी गठित करने को लेकर स्वास्थ्य विभाग से मार्गदर्शन और अनुमति मांगी है।
स्मार्ट शहर बनाने के मिशन में झारखंड देश में अव्वल। झारखंड में स्मार्ट शहर बनाने का मिशन देश में अव्वल है। बता दें, केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा रैंकिंग से इसका पता चलता है। इसमें झारखंड पहले नंबर पर है। बता दें, पड़ोसी बिहार सत्ताईसवें नंबर पर है। स्मार्ट सिटी रैंकिंग में झारखंड 2018 में भी टॉप पर आ चुका है। बता दें, देश के छत्तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सौ शहरों में स्मार्ट सिटी मिशन की योजनाएँ चल रही है। शहरों की रैंकिंग में रांची बारहवें नंबर पर है। देश की राजधानी दिल्ली में भी इससे केवल एक पायदान ऊपर ग्यारहवें नंबर पर है। बता दें, नई दिल्ली नगर निगम इकतालीसवें और बिहार की राजधानी पटना अड़सठवें स्थान पर है। गाँवों में घर घर जाकर होगा सर्वे, लक्षण वालों की जांच करेगी टीम। गाँव में कोरोना संक्रमण का प्रसार को रोकना और टीकाकरण प्रशासन के लिए चुनौती बनती जा रही है। बता दें, गांव के लोग न तो आसानी से जांच करा रहे हैं और न ही टीका ही लगवा रहे हैं। गांव में सर्दी, बुखार और खांसी से प्रभावित कई लोगों की मौत हो गई है। मौत का सिलसिला जारी है, लेकिन जांच नहीं होने के कारण कोरोना से मौत होने का दावा नहीं हो पा रहा है। बता दें, गांव के लोगों को इसके लिए पूरी तरह जागरूक भी नहीं किया गया है। खूंटी के रनिया में पीएलएफआई उग्रवादियों और पुलिस के बीच मुठभेड़। प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई और पुलिस के बीच मंगलवार की शाम रनिया थाना क्षेत्र के डिंगरी टाराटोली जंगल में मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ के दौरान राम भंगरा नामक एक उग्रवादी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि अन्य उग्रवादी घने जंगल का लाभ उठाकर भागने में सफल रहे। बता दें, मुठभेड़ के दौरान उग्रवादियों की ओर से 15 से 20 राउंड, जबकि पुलिस की ओर से 15 चक्र गोलियां चलाई गई। किसानों के बकाया भुगतान के लिए भाजपा सांसद ने राज्यपाल को लिखा पत्र। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने मंगलवार को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखकर राज्य के किसानों का धान खरीद के बकाया राशि का अविलंब भुगतान कराने के लिए सरकार को निर्देशित करने की मांग की है। पत्र में कहा गया है कि आज प्रदेश का किसान हताश और निराश है। दो वर्षों से कोरोना संकट से जूझ रहे किसानों ने अपने कठिन परिश्रम के द्वारा खून पसीना बहाकर धान का भरपूर उत्पादन किया, लेकिन राज्य सरकार की अकर्मण्यता और कुप्रबंधन का किसानों को भारी कीमत चुकानी पड़ रही है। अपने लंबे चौड़े घोषणाओं के बावजूद राज्य सरकार धान बिक्री के लिए पंजीकृत 45 प्रतिशत किसानों से ही धान खरीद सकी है। झारखंड में उनतीस सौ पच्चीस नए केस मिले हैं। झारखंड में बासठ मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या छियालीस सौ एक है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या इकतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस है। भारत में दो लाख सड़सठ हज़ार चौवालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख तिरासी हज़ार दो सौ छिहत्तर है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बत्तीस लाख इक्कीस हज़ार सात सौ इक्यासी है। भारत में तीन लाख नवासी हज़ार पाँच सौ छियासठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी अड़तालीस सौ उनसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में उनतीस सौ पच्चीस नए केस मिले हैं, जो रांची से दो सौ नवासी, पूर्वी सिंहभूम सात सौ चौरासी, हजारीबाग एक सौ सत्तर, बोकारो एक सौ अंठानवे, धनबाद दो सौ इकतालीस, रामगढ़ एक सौ चार, कोडरमा छियानवे, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ चौरानवे, पलामू एक सौ दो, देवघर सैंतीस, गुमला चौरानवे, गिरिडीह अंठावन, खूंटी इकहत्तर, लातेहार अठहत्तर, सरायकेला चौवालीस, गढ़वा इकसठ, सिमडेगा सत्तर, लोहरदगा इकहत्तर, गोड्डा से तैंतीस मरीज मिले हैं। झारखंड में अड़तालीस सौ उनसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो रांची से तीन सौ तीस, पूर्वी सिंहभूम नौ सौ अड़तालीस, हजारीबाग चार सौ एक, बोकारो तीन सौ पैंसठ, धनबाद एक सौ चौवालीस, रामगढ़ तीन सौ उन्नीस, कोडरमा एक सौ इकतालीस, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ पचास, पलामू दो सौ तेईस, देवघर बानवे, गुमला एक सौ सड़सठ, गिरिडीह दो सौ इकतालीस, खूंटी एक सौ छप्पन, लातेहार एक सौ पैंतीस, सरायकेला पैंसठ, गढ़वा दो सौ पचासी, सिमडेगा एक सौ तेरह, लोहरदगा एक सौ बासठ, गोड्डा से इकहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। रूपा तिर्की मौत की सीबीआई जांच हो, बंधु तिर्की। मांडर विधायक बंधु तिर्की ने मंगलवार को पुनः मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर रूपा तिर्की मामले में सीबीआई जांच की मांग की है। बंधु तिर्की ने अपने पत्र में कहा है कि राज्य के साहिबगंज जिले में पदस्थापित महिला पुलिस अधिकारी रूपा तिर्की के संदेहास्पद मृत्यु को लेकर मृतका के परिवार सहित आदिवासी समुदाय व विभिन्न सामाजिक संगठनों में रोष बढ़ता जा रहा है। झारखंड के जेलों से सात हजार कैदियों को छोड़ा जाएगा। आईजी। कोरोना को लेकर झारखंड के जेलों से भीड़ कम करने के लिए सात हजार कैदियों को बाहर निकाला जाएगा। बता दें, जेल आईजी वीरेंद्र भूषण ने मंगलवार को कहा कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए कैदियों को छोड़ने का निर्णय लिया गया है। गृह विभाग का आदेश मिलते ही सात हजार कैदियों के पैरोल तथा जमानत पर छोड़े जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद झारखंड की जेलों में भीड़ को कम करने को लेकर उच्च स्तरीय कमेटी की वर्चुअल बैठक हुई। संक्रमण से निपटने के लिए सरकार धन की कमी नहीं होने देगी, रामेश्वर उरांव। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए राज्य सरकार किसी भी तरह से धन की कमी नहीं होने देगी। केंद्र सरकार से अपेक्षित सहयोग नहीं मिलने के बावजूद अपने संसाधनों के माध्यम से स्थिति को नियंत्रित करने के प्रयास में जुटी है। बता दें, उरांव मंगलवार को रांची स्थित कांग्रेस भवन में राहत एवं निगरानी समिति के कंट्रोल रूम में करीब दो घंटे तक कार्य की समीक्षा करने के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। पलामू उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में ग्रामीण क्षेत्रों में कोविड के प्रसार को रोकने को लेकर जिला प्रशासन द्वारा किए जा रहे कार्यों को समीक्षा बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संपन्न हुई। बैठक के दौरान जिले में चल रहे कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के कार्यों की भी समीक्षा हुई। बैठक के दौरान उपायुक्त शशि रंजन ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र में सर्वे और जांच का कार्य सरकार के निर्देशानुसार पलामू जिले में शुरुआत हो चुकी है। उन्होंने कहा कि सर्वेक्षण के दौरान अगर किसी व्यक्ति में लक्षण पाया जाता है तो सर्वेक्षण के वक्त ही सेविका व सहायिका उक्त व्यक्ति को आइसोलेशन किट दे सकते हैं।
उपायुक्त ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी को निर्देश दिया कि वे प्रखंड स्तरीय टास्क फोर्स का गठन करें तथा तुरंत बैठक बुलाकर सर्वेक्षण तथा टेस्टिंग के कार्य की योजना बनाएं। धन्यवाद।